Hello friend, welcome back to my channel. तो फ्रेंड आज मैं लेकर आई हूँ biscuit से बनने वाली बहुत ही टेस्टी रेसिपी। तो आज का वीडियो आपको बहुत ही पसंद आने वाली है फ्रेंड। तो यहाँ पर देखिए हमें कुछ biscuit ले लेनी है। तो यहाँ पर मैं तेरह से चौदह biscuit के पीसेस ले ली हूँ। उसके बाद हमें एक कढ़ाई बैठा लेनी है, उसमें हम डालेंगे घी। तो इसे घी में ही हमें फ्राई करनी है। तो इस biscuit को फ्रेंड हमें घी के साथ फ्राई कर देनी है। तो डीप फ्राई यहाँ पर करनी है। तो देखिए मैं यहाँ पर डीप फ्राई कर रही हूँ। तो सारे biscuit को मैं डीप फ्राई कर लूँगी। तो इस तरह से सारे biscuit मैं डाल दूँगी। और वीडियो पसंद आएगी फ्रेंड तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। और चैनल पर नए आए हैं, चैनल को अभी तक subscribe नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe करिएगा। तो यहाँ पर देखिए कलर चेंज होने तक इस तरह से मैं उलट पलट कर कर और दोनों साइड से मैं सेक ले रही हूँ सारे biscuit को। तो देखिए यहाँ पर डार्क कलर हो गया है। तो इसको हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में। सारा biscuit मैं निकाल ली हूँ। इसी तरह से बाकी भी जो biscuit बचा हुआ था उससे भी हम फ्राई करके निकाल लिए हैं। और सेम कढ़ाई में मैं यहाँ पर एक कप डालूँगी पानी और उसका चौथाई कप मैं डालूँगी चीनी यानी कि शुगर, और इसे हमें मेल्ट कर लेनी है। इसके बाद इसमें जाएगा हमारा दो बड़ा चम्मच मिल्क पाउडर। तो यहाँ पर देखिए दो बड़ा चम्मच मैं मिल्क पाउडर भी डाल दी हूँ। और बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड। इस तरह से आप बनाकर एक बार अगर खाएंगे ना तो आपको यकीन नहीं होगा खुद पे कि आप बना के लिए। बहुत टेस्टी बनकर तैयार हुआ था जब हम लोग बनाकर खाए थे तो। और यहाँ पर देखिए जब तक वो हमारा सीरा बनकर तैयार हो रहा है तब तक हम यहाँ पर biscuit को तोड़कर यहाँ पर मैं देखिए पीस लूँगी। तो यहाँ गर्म है फ्रेंड, तो मैं गरम गरम ही पीस ले रही हूँ, इसमें पानी डालकर नहीं पीसना है। तो देखिए गर्म पीसने से क्या होता है, किस तरह से पानी पानी हो जाता है। तो मेरे पास टाइम नहीं था इसलिए मैं गरम गरम ही पीस ली। आप चाहें तो इसको ठंडा करके पीसे। तो थोड़ा इसको मोटा ही पीसना है, ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है। उसके बाद हम इसको ऐड कर देंगे इस सीरे वाले पानी में। और इस तरह से देखिए हमें तेज़ आंच पे मिला लेनी है। उसके बाद मैं ड्राई फ्रूट कुछ डाली हूँ। तो यहाँ पर ड्राई फ्रूट में मैं काजू और बादाम को थोड़ा सा मैं कूट ली थी, उसी को मैं डाल दी हूँ यहाँ पे। और यहाँ पर देखिए लो मीडियम फ्लेम पे इस तरह से हमें चलाते हुए तैयार कर लेनी है। उसके बाद थोड़ा सा मैं यहाँ पर किशमिश भी ऐड कर ली हूँ। आपकी मर्जी है, आपके पास है तो करिए, नहीं तो बिना ड्राई फ्रूट को भी बहुत टेस्टी बनकर तैयार होता है। तो इस तरह से देखिए होना चाहिए। कढ़ाई बिल्कुल छोड़ दिया, हम यहाँ पर गैस बंद कर दिए हैं। तब इसको हम ठंडा होने देते हैं थोड़ी देर के लिए। और देखिए इसमें मैं थोड़ा सा इलायची पाउडर भी डाल दी हूँ, इससे फ्लेवर बहुत ही काफ़ी अच्छा आता है फ्रेंड। आपके पास है तो डालें, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। उसके बाद देखिए मैं नीचे उतार ली हूँ कढ़ाई को और एक प्लेट में मैं इसको निकाल ले रही हूँ। आप इस तरह से भी खाएंगे ना तो बहुत टेस्टी लगता है गरम गरम खाने में, या तो आपको और अच्छा इसका शेप देना है तो यहाँ पर देखिए मैं नारियल का पाउडर ले ली हूँ। तो ये लड्डू की तरह मैं इस तरह से बना लूँगी। आपको जिस साइज़ का शेप चाहिए उस साइज़ का शेप बना लें और उसके अंदर मैं लगा ले रही हूँ नारियल का पाउडर में। तो इस तरह से नारियल का पाउडर में आप डिप करें और निकाल लें।
तो देखिए इस तरह से हमारा Biscuit का लड्डू बनकर तैयार हो जाता है फ्रेंड। ये बहुत टेस्टी बनकर तैयार हुआ है। तो एक बार आप बनाकर ज़रूर देखिएगा और इसमें ज़्यादा कोई टाइम भी नहीं लगती है और ज़्यादा कोई सामग्री भी नहीं लगती है फ्रेंड। तो बहुत टेस्टी बनकर तैयार हुआ था। तो वीडियो अच्छा लगेगा फ्रेंड तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब।